आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे AI टूल्स के बारे में जिससे आप image को वीडियो में convert कर पाओगे और वो भी free और unlimited times और आज के वीडियो में एक नहीं बलकि मैं आपको काफी AI टूल्स बताऊंगा तो वीडियो को पूरा जरूर देखना क्योंकि AI के नाम के साथ उसे use कर करने का method भी बताने वाला हूं देखो image generate करने के लिए काफी free AI tools available हैं लेकिन जब वीडियो generate करने की बात आती है तो बहुत कम AI tools हैं जो free में video generate करते हैं ज्यादा तर tools में आपको subscription लेना पड़ता है या फिर कुछ ही credits मिलते हैं जिससे आप video को generate कर पाते हो तो सबसे पहले हम कुछ ऐसे tools को देख लेते हैं जिसमें आपको fixed credits मिल जाते हैं या फिर daily credits मिलते हैं तो देखो ये कुछ AI tools हैं जैसे कि VO3 जो आपको Gemini में मिल जाता है next है Digin इसमें आपको daily credits मिलते हैं और साथ ही काफी features भी मिल जाते हैं और next है VO2 जो कि आपको Google AI studio में मिल जाता है और एक tool गूगल फ्लो जिससे आप यूज कर सकते हो लेकिन इसे यूज करने के लिए आपको VPN का यूज करना पड़ेगा देखो ये तो कुछ AI टूल्स हो गए जिसमें आपको कुछ क्रेडिट्स मिल जाते हैं लेकिन इससे जनरेट की हुई वीडियो की क्वालिटी काफी अच्छी हो देखो अब हम कुछ ऐसे AI टूल्स को देख लेते हैं जिससे आप फ्री में वीडियो जनरेट कर पाओगे और वो भी एनलिमिटेड टाइम्स तो हमारे पहले AI टूल का नाम है Meta AI देखो Meta AI में आपको इमेज और वीडियो दोनों जनरेट करने का ओप्शन मिल जाता है तो आप इससे इमेज को वीडियो में कनवर्ट कर सकते हो और ये एक दम फ्री है Meta AI को यूज करने के लिए आपको Meta AI के साइट पर आ जाना है अब आपको प्लस आइकोन पर क्लिक करके इमेज को अपलोड करना है और प्रॉम्ट देकर वीडियो को जनरेट कर लेना है लेकिन उससे पहले आपको Meta AI पर लॉग इन करना होगा और उसके लिए आपको अपने किसी भी सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म को Meta AI से लिंक करना होगा चलो अब हम दूसरे AI टूल पर चलते हैं तो नेक्स्ट टूल है क्वेन AI इसे यूज करने के लिए आपको क्वेन AI पर आ जाना है और अब यहाँ से वीडियो जनडेशन आइकोन को सेलेक्ट कर लेना है अब इस पर इमेज को अपलोड करना है और प्रॉंप्ट को पेस्ट कर देना है बस अब आप वीडियो को जनरेट कर सकते हो देखो इससे आप 1080p वीडियो क्वालिटी पर वीडियो को जनरेट कर सकते हो तो हमारे next यानि third AI tool का नाम है LTX Studio इससे भी आप free में वीडियो को जनरेट कर पाओगे और इस tool में आपको quality और duration adjust करने का option भी मिल जाएगा देखो इस AI tool को use करने का method भी same ही है सबसे पहले आपको LTX Studio को सर्च करना है Man page open होने के बाद आपको इस image to video वाले option पर click करना है अब बस image को upload करना है, prompt देना है और वीडियो को generate कर लेना है अब हम चलते हैं SORA2 पर जोकि अभी तक का best video generator tool है क्योंकि इसमें video के साथ साथ audio भी मिलता है और एक video में काफी frames होते हैं इसको use करने के लिए आपको सबसे पहले इस video को देखना होगा जिससे आप SORA2 का access free में ले पाऊगे अब सबसे पहले आप VPN को connect कर लो और Kanada को select कर लो अब SORA2 पर आ जाना है और इस plus वाले icon पर click करना है अब इस plus वाले icon पर आकर image को upload कर देना है और prompt को paste कर देना है अब आप चाहो तो इसमें adjustment भी कर सकते हो बस अब video को generate कर लेना है अब हमारे next AI tool का नाम है honeymoon video इसको use करने लिए आपको किसी भी browsing site पर honeymoon video को search करना है और इसे open कर लेना है अब try it free पर click करना है AI tool open हो जाने के बाद आपको बस prompt लिखना है और video को generate कर लेना है क्यूंकि अभी इसमें image to video का option available नहीं है तो आप इससे सिर्फ text to video ही generate कर सकते हो चलो अब हम next tool पर चलते हैं तो हमारे list के 6th AI tool का नाम है grok AI शायद आपने इसे use भी किया होगा तो मैं बता दूं कि grok AI से भी आप image को video में convert कर सकते हो आप grok AI के application से इसे use कर सकते हो जो कि play store और app store दोनों पर available है तो अब हमारे next AI tool का नाम है slope club इसे use करने के लिए आपको slope club को search करना है और इसे open कर लेना है अब आपको इस plus वाले icon पर click करना है और अपने image को upload कर देना है अब बस prompt देना है और video को generate कर लेना है तो दोस्तों ये थे कुछ AI tools जिससे आप free में image को video में convert कर सकते हो तो बस आज के लिए इतना ही video पसंद आया हो तो video पर एक comment कर देना मिलते हैं अगले video में तब तक के लिए बने रहें हमारे channel के साथ